जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर सामान्य हिंदी के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो पूरा अवश्य देखिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का अपना यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या है तो देख लेते हैं। कथाकार सुदर्शन की कहानी है कौन सी है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। चार विकल्प आपके दिए गए हैं, आंसर आपके लिए कमेंट में बताते जाना है। आखिरी में बताना है कि कितने क्वेश्चन आपसे यहाँ पर सही हुए हैं। तो कथाकार सुदर्शन की कहानी बताना है तो आपका सही आंसर है हार की जीत, यानी कि विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे दो पूछा है कि कर शब्द का अर्थ नहीं है, नहीं पूछा है किरण, हाथ, ताली या फिर हाथी की सूंड। कर शब्द का अर्थ नहीं है तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर, तीन राइट आंसर है, यानी कि ताली आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन यहाँ पर पूछा है यशोदा में संधि है, गुण स्वर संधि, यण स्वर संधि, व्यंजन संधि या विसर्ग संधि। यशोदा में संधि बताने हैं आपके लिए, तो क्वेश्चन नंबर तीन का सही आंसर है यहाँ पर विसर्ग संधि राइट आंसर होगा, यानी कि विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है विसर्ग संधि। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर चार देख लेते हैं कि अंगारों पर पैर रखना मुहावरे का आशय क्या है, बताइए। कठिन काम करना या दूसरों को हानि पहुंचाने का प्रयास करना, जानबूझकर अपने को खतरे में डालना या साहसी होना। अंगारे पर पैर रखना मुहावरे का अर्थ आपके लिए बताना है तो आपका सही आंसर है जानबूझकर अपने को खतरे में डालना, विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच आपसे पूछा है कि खपरेल शब्द में प्रत्यय कौन सा है। खपरेल शब्द में प्रत्यय का चयन करना है, कौन सा प्रत्यय यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर पाँच है और पाँच का सही आंसर होगा खपरेल, यानी कि एल प्रत्यय इसमें प्रयुक्त हुआ है, तो विकल्प नंबर चार आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर छह पूछा है कि देखिए फूलों से लदा हर श्रृंगार का पेड़ उस ओर खड़ा था, वाक्य है स्थान बोधक संरचना, विनम्रता सूचक संरचना, दिशा बोधक संरचना, विधि सूचक संरचना। क्वेश्चन नंबर छह का सही आंसर बताना है, तो छह का सही आंसर है आपका यहाँ पर दिशा बोधक संरचना आपका सही आंसर होगा, विकल्प नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं, इति का विलोम शब्द है, इति का विलोम अंत, आरंभ, पटाक्षेप या विश्रांति। तो ये चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर सात है और ये सरल क्वेश्चन है, इति का विलोम बताना है, तो आपका सही आंसर होगा आरंभ। विकल्प नंबर दो सही आंसर है, आरंभ राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ देख लेते हैं, बुद्धि शब्द का पर्यायवाची बताइए, प्रज्ञा या धी, उक्त सभी या मनीषा। बुद्धि शब्द का पर्यायवाची का चयन करना है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा उक्त सभी, यानी कि विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर है। प्रज्ञा, धी, मनीषा ये जो है बुद्धि के पर्यायवाची हैं, तो विकल्प नंबर आपका तीन उक्त सभी राइट आंसर होगा। सतना जिले में बोले जाने वाली बोली प्रमुख कौन सी है, ये आपके लिए बताना है। निवाड़ी है, बुंदेली है, बघेली है, मालवी है। क्वेश्चन नंबर नौ है और नौ का सही आंसर का चयन करना है। सतना जिले में बोली जाने वाली प्रमुख बोली कौन सी है, तो क्वेश्चन नंबर नौ है और आपका सही आंसर है यहाँ पर बघेली राइट आंसर होगा, यानी कि विकल्प नंबर तीन। सतना जिला जो है मध्य प्रदेश में आता है, तो बघेली यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर होगा। यहाँ पर पूछा है कि एडवोकेट जनरल का हिंदी पारिभाषिक शब्द क्या होगा, सामान्य अधिवक्ता या फिर न्याय प्रमुख या महाधिवक्ता या फिर महान्यायिक। तो क्वेश्चन नंबर दस है और दस का राइट आंसर का चयन करना है और आपका सही आंसर है यहाँ पर महाधिवक्ता आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर है। एडवोकेट जनरल का पारिभाषिक हिंदी पारिभाषिक शब्द है महाधिवक्ता। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा है, अनिल दुबई में काम करता है, वाक्य कैसा है? ये आज्ञा सूचक वाक्य, इच्छा सूचक वाक्य, विधानवाचक वाक्य, संकेतार्थक वाक्य। तेरह का सही आंसर का चयन करना है यहाँ पर और तेरह का राइट सॉरी ग्यारह का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह है विधानवाचक वाक्य आपका सही आंसर होगा। विधानवाचक वाक्य राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह है, चरण कमल पद में समास आपके लिए यहाँ पर बताना है। अव्ययी भाव समास है, द्विगु समास, कर्मधारय समास या द्वंद्व समास। चरण कमल, तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो बारह है और इसका सही आंसर है कर्मधारय आपका सही आंसर होगा। कर्मधारय समास है चरण कमल में, बिल्कुल सही राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेरह आपसे यहाँ पर पूछा गया है, देख लेते हैं। देखिए, जिन दिन देखे बेकुसुम गई सु बीती बहार, अब अली रही गुलाब में अपत कंटीली डार। पंक्ति में आपके लिए अलंकार का चयन करना है। अन्योक्ति, सहोक्ति, अतिशयोक्ति, विशेषोक्ति, ये आपके लिए चार विकल्प दिए गए हैं। इस पंक्ति में आपके लिए अलंकार का चयन करना है और आपका सही आंसर होगा अन्योक्ति अलंकार इस पंक्ति में प्रयुक्त हुआ है, तो विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे चौदह पूछा है कि आज्ञा शब्द है, ये संकर, तत्सम, तद्भव, देशज, ये किस प्रकार का शब्द है? क्वेश्चन नंबर चौदह में बताना है आपके लिए, तो बताइए।
तो आज्ञा शब्द ये कैसा है? तो आपका राइट आंसर होगा तत्सम राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पंद्रह है। खड़ी बोली या कौरवी बोली आती है पूर्वी हिंदी के अंतर्गत, बिहारी हिंदी के अंतर्गत, राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। खड़ी बोली या कौरवी बोली जो है ये आती है किसके अंतर्गत आती है? पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका सोलह है, मध्य प्रदेश से प्रकाशित पत्रिका कौन सी है? कथाबिंब, आहा जिंदगी या फिर अर्गला या तद्भव, ये चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह मध्य प्रदेश से प्रकाशित पत्रिका का नाम बताना है और आपका सही आंसर है आहा जिंदगी, यानी कि विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर सत्रह पूछा है, निम्नलिखित में विलोम शब्द युग्म नहीं है। अल्प, प्रचुर, उग्र, सौम्य, उर्वर, ऊसर, घात, प्रतिघात। विलोम शब्द युग्म नहीं पूछा है, घात प्रतिघात आपका सही आंसर है, नहीं है ये, तो विकल्प नंबर डी आपका विकल्प नंबर चार सही आंसर है। यहाँ पर आपके लिए बताना कि शुद्ध वाक्य कौन सा है। गाड़ी छूट गया अतः मैं ना आ सका, सुबह आठ बजे मिलना, या फिर मालवीय जी ने उसे गीता की प्रति दिया, या फिर वह उत्तर की ओर जा रहा है। यहाँ पर आपके ये चार विकल्प हैं, शुद्ध वाक्य का चयन करना है और आपका सही यहाँ पर शुद्ध वाक्य जो होगा सुबह आठ बजे मिलना, ये शुद्ध वाक्य है। विकल्प नंबर आपका दो राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से आपके लिए शुद्ध शब्द का चयन करना है। अब आपके लिए शुद्ध शब्द बताना है, यहाँ पर कौन सा शुद्ध शब्द है। शुद्ध शब्द का चयन करना है तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर प्रणीत। प्रणीत जो है ये शुद्ध शब्द होगा आपका, बिल्कुल सही राइट आंसर है प्रणीत। क्वेश्चन नंबर बीस पूछा है, निम्नलिखित में समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द युग्म नहीं है। यहाँ पर नहीं पूछा है तो नहीं में आपके लिए झनझन, जरा जरा या अवलंब, अविलंब, अंक अंग, ये चार विकल्प हैं। यहाँ पर आपके लिए समुच्चार भिन्नार्थक शब्द युग्म नहीं पूछा है तो ये आपके लिए कमेंट में इसका आंसर बताना है। चैलेंज प्रश्न है, आप कमेंट में जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो इस प्रकार आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कितने क्वेश्चन आपसे सही बने हैं कमेंट में जरूर बताएं। तो सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।